क्या हुआ दोस्तों, जब एक लड़का कर रहा था bageshwar dham में लोगों के साथ ठगी, फिर उसके साथ जो हुआ उसे देखकर फिर कभी लोगों ने भक्तों को ठगने की कोशिश नहीं की। दोस्तों, आज हम आपको bageshwar dham का एक ऐसा चमत्कार बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप गलत काम करने से पहले सौ बार सोचोगे। यह कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। गोपनीयता बनाए रखने के लिए जगह और नाम बदल दिया गया है। कुछ समय पहले की बात है। bageshwar dham में यूपी से एक परिवार आया। वह लोग वहीं पर रहते और भंडारे में रोज वहीं पर प्रसाद ग्रहण कर दें। ऐसा करते करते उन लोगों को बहुत दिन हो गए। फिर उन लोगों ने सोचा, क्यों ना यहां पर पैसे कमाने के लिए कोई धंधा या व्यापार शुरू किया जाए। उसकी पत्नी ने भी इसमें सहमति दी और फिर उन लोगों ने bageshwar dham में ही एक जगह ढाबा बनाया और उसे ढाबे में लोगों के लिए खाने पीने और रहने की व्यवस्था की। पहले कुछ दिन उन लोगों ने बहुत ही ईमानदारी से धंधा किया और शाम सुबह बालाजी के दर्शन करने मंदिर जाते थे और बहुत ही सुख भरी जिंदगी जी रहे थे। पर धीरे धीरे करके उन लोगों के मन में लालच बढ़ने लगा और उन लोगों ने सोचा, यहां पर तो सभी लोग बाहर से आते हैं, यहां का कोई भी इंसान नहीं दिखाई दे रहा, क्यों ना इनके साथ ठगी करके अच्छा पैसा बनाया जाए। और हर बार की तरह उसकी पत्नी ने इसमें भी अपनी सहमति दी और फिर वह लोगों को ढाबे पर अच्छी तरीके से देखे और परखते जो लोग उनके वहां पर रात में सोने के लिए जगह बुक करते, वह दोनों पति पत्नी उनके खाने में नींद की गोलियां मिला देते हैं, जिससे वह लोग गहरी नींद में सो जाते और फिर यह दोनों उन लोगों के सभी पैसे गायब कर देते, जो कि उसने अपनी दुकान पर बोर्ड लगा रखा था कि अपने सामने की जिम्मेदारी स्वयं करे। इस वजह से लोग उन दोनों से ज्यादा बहस नहीं कर पाते। ऐसा करते करते उन लोगों को बहुत दिन हो गए, लेकिन वह दोनों पति पत्नी अपनी हरकतों से बाज नहीं आए। कुछ दिनों बाद जब एक लड़के पैसे उसी ढाबे से गायब हो गए, तब उसने दुकानदार से कहा, मुझे पैसे की बहुत जरूरत है और मेरे सभी पैसे तुम्हारे ढाबे से चोरी हो गए। लेकिन उन दोनों पति पत्नी ने उसे भगा दिया। तब वह bageshwar बालाजी मंदिर में अपनी अर्जी लगाई और कहा, जैसा मैंने साथ हुआ है प्रभु, ऐसा किसी के साथ मत करना। यह कहकर वह चला गया। कुछ दिनों बाद उस दुकानदार की तबीयत खराब हो गई। उसने लाखों रुपए खर्च कर दिए, लेकिन उसकी बीमारी का पता नहीं चला। जब एक अस्पताल में वही लड़का उस ढाबे वाले को मिल गया तो उसने सभी बात बताई और कहा, मुझसे गलती हो गई, लगता है तुम्हारी बद्दुआ हमें लग गई, मुझे माफ कर दो। उसने बालाजी से प्रार्थना की और कुछ दिनों बाद यह ठीक होने लगा। फिर कभी भी उसने लोगों को ठगने का काम नहीं किया। दोस्तों, bageshwar dham में साक्षात बालाजी विराजमान हैं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और लोगों तक भी पहुंच सके। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर करें। यह जानकारी हमें सोशल मीडिया से प्राप्त हुई है। कैलाश के ब्लॉग चैनल इसकी पुष्टि नहीं करता। धन्यवाद।